हम बात कर रहे हैं confidence petrol की आज की दिन की बात करें तो इस टॉक में हमको 1% तक के upside के साथ closing देखने के लिए मिली है 120 के level से stock ने rejection लिया low और low pattern या हमको देखने के लिए मिला बड़ी गिरावट दिखाई stock ने support कहां लिया 84 के level पर इस से पहले गिरावट के साथ जिस level पर stock ने support लिया था 84 के level पर उसी level पर stock ने support लेकर bonds back के एक jump आया again गिरावट आई जब दोबारा गिरावट आई तो क्या अपने support level को stock नीचे keyword breakdown कर पाया तो नहीं उसी support से stock ने again bonds back करके अपने इस high को break out करता नज़र आई अगिरावट आई तो क्या इस लोग को breakdown किया नहीं इसके उपर से support लेके stock उपर keyword sustain होता नज़र आ रहा है अब अगर गिरावट आती है तो immediate support का काम करेगा 88-90 का level breakdown कर गया तो तगडे support का role play करने वाला है जहां से stock हमको multiple stamp support लेता नज़र आ रहा है इससे पहले भी support लिया था और हमको 120 तक के target दिकाये थे 84 के ही level पर इसका important support है अगर इस level को breakdown कर गया तो फिर वैसे condition में 80 तक का befall हमको दिका सकता है अब stock इसी level से bounce back होता है तो immediate जो resistance face करेंगा हम देख सकते हैं इससे पहले stock ने जहां से rejection face किया हुआ है 95-96 अपना पहला target रहेगा इसको break out कर गया तो अगला target बनेगा 100 का level अपना second target रहेगा 100 का level जहां से इससे पहले stock multiple time हमको rejection face करता नजहरा रहा है इसके तगड़े resistance है इसको break out करके उपर sustain होना important है लगातार तेजी के लिए अगर confidence petrol इसको break out करके 100 के level को break out करके sustain हो जाता है तो फिर बड़ी तेजी बड़ा jump हमको यहां से देखने के लिए मिल सकता है और जिस तरह से हमको stock sustain होता नजहरा रहा है उस according 100 का level break out करता नजहरा सकता है 100 के break out के बाद अगला target 10 और आगें 120 तक के target फिर confidence petrol हमको short term में दिखा सकता है अगर आप demand account open करना जाते हो तो description में दीगई लिंक से कर सकते हो education purpose के लिए कोई बाइसल या hold की सला नहीं है